Fifa world cup के पहले मैच में चार बार की वर्ल्ड चैंपियन जर्मनी को मात देने वाली जापान की कोस्टारिका ने दूसरे मैच में बड़ा झटका दिया है। कोस्टारिका ने जापान को एक शून्य से हरा दिया। इस हार के बाद जापान की टीम के नॉकआउट दौर में पहुंचने की उम्मीदों को बड़ी चोट लगी है। फुटबॉल विश्व कप में एक और बड़ा उलटफेर देखने को मिला। मोरक्को ने फीफा रैंकिंग में दूसरे स्थान पर काबिज बेल्जियम टीम को दो शून्य से हरा दिया। बाईसवें नंबर की टीम मोरक्को की इस विश्व कप में ये पहली जीत है। उसका पिछला मैच क्रोएशिया के खिलाफ बराबरी पर छूटा था। ग्रुप एफ में बेल्जियम में पहली हार। उधर एक और मैच में उपविजेता क्रोएशिया ने कनाडा को चार एक से करारी शिकस्त दी। पहले क्रोएशिया टीम ने शून्य एक से पीछे चल रही थी, लेकिन इसके बाद क्रोएशिया ने ताबड़तोड़ गोल किए और मैच को अपने पाले में कर लिया। उन्नीस सौ छियासी के बाद पहली बार fifa world cup में भाग ले रही कनाडा का आखिरी मैच मोरक्को से होगा। रविवार देर रात ग्रुप ई में जर्मनी और स्पेन का मैच खेला गया, जो ये हाई वोल्टेज मैच एक एक से ड्रॉ रहा। दोनों टीम ने एक गोल स्कोर किया। स्पेन के लिए बासठवें मिनट में एल्बारो मोर्टा ने गोल दागा। वहीं जर्मनी के लिए तिरासीवें मिनट में निकोलस फुलक्रूज ने स्कोर किया। वहीं आज तीन मैच खेले जाएंगे। पहला मुकाबला कैमरून और सर्बिया के बीच खेला जाएगा, जो दोपहर साढ़े तीन बजे होगा। दूसरा मैच दक्षिण कोरिया और घाना के बीच होगा, ये मैच शाम साढ़े छह बजे होगा। तीसरा मैच ब्राजील और स्विट्जरलैंड के बीच होगा, जो कि साढ़े नौ बजे होगा।
नमस्कार, मैं हूं मानक गुप्ता। अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हां, हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना ना भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस ना करें। तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए News24.